Welcome friends, आज World History की इस दूसरी क्लास में आपका स्वागत है। आज हम औद्योगिक क्रांति का अध्ययन करेंगे जो लगातार सिविल सर्विसेज में, uppsc में, मेंस में लगातार आ रहा है क्वेश्चन। इसमें ऑप्शनल पेपर में भी आ रहा है, gs में भी आ रहा है। औद्योगिक क्रांति से क्वेश्चन लगातार आ रहे हैं, तो इसमें हम निम्न निम्न बिंदुओं पर अध्ययन करेंगे। जैसे पहले इसके कारण क्या है, औद्योगिक क्रांति के कारण क्या थे, किस कारण से औद्योगिक क्रांति हुई। दूसरा, औद्योगिक क्रांति होने का इंग्लैंड में ही क्या कारण था, इंग्लैंड में होने के क्या कारण थे, इंग्लैंड में होने का कारण। इसके बाद इसके क्या परिणाम हुए और फिर इसका क्या प्रभाव हुआ। इन बिंदुओं पर हम अध्ययन इसमें करेंगे औद्योगिक क्रांति का। औद्योगिक क्रांति हम जानते हैं कि औद्योगिक क्रांति मतलब, मतलब यह है कि जो दस आदमियों का या सौ आदमियों का काम अकेले कर दे वो मशीन है। या औद्योगिक क्रांति में यही औद्योगिकरण जो होता है, औद्योगिकरण का मतलब यही होता है कि जो हथकरघा उद्योग था जहाँ पर हाथ से कताई बुनाई होती थी, उसके बजाय बड़े-बड़े टेक्सटाइल्स मिल्स की स्थापना हुई और लगातार ये ब्रिटेन में ही शुरू हुआ। हम जानते हैं कि पहले अगर हम प्रारंभिक स्थितियों की बात करें, सभ्यता के प्रारंभ की बात करें, तो आदमी कच्चा मांस खाता था, उसके पास कोई वो नहीं था, कोई सुविधा नहीं थी, वो भी अनाज बटोर खाता था। इसके बाद मांस भी खाता था तो कच्चा ही खाता था। लेकिन जैसे ही उसे वो आग की खोज, आग का क्रांतिकारी आविष्कार हुआ तो उसे भुना मांस मिलने लगा और एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी उस समय के लिए। इसी तरह से अगर हम घेरदार कुएं की बात करें, नदी किनारे आदमी रहता था, लेकिन जब घेरदार कुएं की खोज हुई तो व्यक्ति चाहे जहाँ बस्ती बना करके कुआं बना के अपनी बस्तियाँ बसा सकता था, शोषाकर्ताओं के रूप में वो काम करते थे। पहिए का आविष्कार हुआ तो अपने सामानों का परिवहन कर सकते थे। इसके बाद घोड़ा गाड़ी, जो बैलगाड़ी थी, बैलगाड़ी के बजाय घोड़ा गाड़ी यूज करने लगे। लेकिन अठारहवीं शताब्दी के पहले तक, अठारहवीं शताब्दी के पूर्व तक, अठारहवीं शताब्दी के शताब्दी के पूर्व तक यही सब था। यानी बैलगाड़ी के बजाय घोड़ा गाड़ी हो गई थी, आग से पका के खा रहे थे, मतलब और कोई तकनीकी प्रगति नहीं हुई थी। आदमी जो अपने 2000 साल पहले की अवस्था में था उसी अवस्था में बस थोड़े, जैसे पहिए का आविष्कार मैंने बताया, ये उसके पास था, पहिया उसके पास था, घोड़ा गाड़ी थी, ठीक, आग थी, इस तरह से तमाम सारी चीज़ें थी। लेकिन उद्योगों आज जो हम देख रहे हैं इसका कुछ भी नहीं था। कब तक? अठारहवीं शताब्दी के पूर्व तक। अठारहवीं शताब्दी के शुरुआत में, अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में, अठारहवीं सदी के प्रारंभ में क्या होता है कि एक कह सकते हैं जो समाज था, समाज कंजर्वेटिव हो चुका था। हम जानते हैं कि मध्यकालीन समाज बहुत ही कंजर्वेटिव, एक पुरानी व्यवस्था थी, उसमें जो चरम आने के बाद कंजर्वेटिव हो गया था, हो उसमें सारी चीज़ें वैज्ञानिक ढंग से ना सोचने के बजाय व्यक्ति कुछ अलग ढंग से, क्योंकि उसको सारी चीज़ें प्रकृति की जो माया लगती थी, आंधी तूफान सूर्य सब दैवीय लगते थे और उसी के अनुसार वो कार्य करता था। लेकिन यहाँ पर अठारहवीं शताब्दी में जब पुनर्जागरण होता है यूरोप में, यूरोप में पुनर्जागरण, तो इसने विज्ञान, गणित, खगोल, नक्षत्र विज्ञान, मतलब सब में परिवर्तन किया। विज्ञान, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक सोच आरंभ हुई, गणित में नई नई गणनाएं, नई नई घटनाएं घटी, खगोल विज्ञान में नई प्रगति हुई, ग्रहों के बारे में लोगों को जानकारी हुई, धर्म की पुरानी मान्यताएं टूटी, धर्म की पुरानी मान्यताएं टूटी, मान्यताएं टूटी। तो इस तरह से मनुष्य जो है एक नए युग में प्रवेश करने के लिए तैयार हो रहा था और इसी समय नए नए आविष्कार हुए। अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक, अठारहवीं शताब्दी सदी के मध्य तक नए नए आविष्कार हुए, नए नए आविष्कार हुए। ठीक, अभी आविष्कार हुए लेकिन ये सैद्धांतिक अवस्था में थे। इसका कारण था कि ये सैद्धांतिक अवस्था में थे, इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए व्यापक तौर पर जो प्लेटफार्म चाहिए, प्लेटफार्म नहीं मिल रहा था। ये केवल सैद्धांतिक, अगर भाप के इंजन का आविष्कार हुआ तो भाप का इंजन के लिए जो प्लेटफार्म चाहिए, आज किस चीज़ में इसका यूज हो, भाप की शक्ति का पता तो चल गया, लेकिन ये कहाँ पर यूज किया जाए इसकी अभी लोग इसको नहीं खोज पाए थे, हम इसको यूज कहाँ करें। तो ये सब चीज़ें आ गई। ये अठारहवीं सदी के मध्य तक की स्थिति है। ये कारण थे। इस समय तक पूरा मटेरियल औद्योगिक क्रांति के प्रारंभ करने का पूरा मटेरियल तैयार हो चुका था और वो प्लेटफार्म की ज़रूरत थी जिस प्लेटफार्म पर ये ग्रो होता। अब वो प्लेटफार्म की खोज देखते हैं यहाँ पर। अब ये यहाँ पर एक हमने देखा इंग्लैंड में होने का कारण, औद्योगिक क्रांति के इंग्लैंड में होने का क्या कारण था।
सबसे पहले अगर हम कारण देखें तो इसकी भौगोलिक स्थिति, क्या भौगोलिक, एक एक की हम व्याख्या करते हैं। भौगोलिक स्थिति, भौगोलिक स्थिति मतलब हम जानते हैं कि इंग्लैंड चारों ओर से समुद्र से घिरा है, जो मेन मुख्य भूमि है महाद्वीपीय यूरोप है उससे अलग है ये, इंग्लिश चैनल द्वारा उससे पृथक है, फ्रांस से पृथक होता है किससे, इंग्लिश चैनल द्वारा। अब महाद्वीपीय भूमि से अलग हो है तो, लेकिन सारी आवश्यकताएं तो कर नहीं सकता अपनी पूरी, ऐसे में इसे बार बार मुख्य भूमि से संपर्क रखना पड़ता था। और इस मुख्य भूमि इंग्लिश चैनल को पार करने के आने जाने में या अन्य क्षेत्रों से स्कैंडिनेवियाई देशों से संपर्क करने में आने जाने में इसे जो है जो इन इसने तकनीक का इस्तेमाल किया, जो जो इसने जो है अपनी ऊर्जा वेस्ट की आने जाने में, या नव समुद्र समुद्र के रास्ते इसने जो रास्ता खोजने में वेस्ट की या अपना जो ताकत लगाई, इससे इसने इससे इसने ब्रिटेन को क्या बना दिया, एक नेवी इसकी बहुत स्ट्रांग हो गई। और ये अब केवल इंग्लिश चैनल पार करके ब्रिटेन ही जाने के लिए नहीं, पूरी दुनिया में कहीं जाने के लिए इनके पास हिम्मत आ गई। एक बार आदमी कदम बढ़ा दिया, इंग्लिश चैनल पार कर लिया और दस बार पार किया, उसको इतना हो गया कि समुद्र तो कुछ नहीं है। उसने अटलांटिक पार करना सीख लिया, उसने अटलांटिक और हिंद पार करके भारत में आना सीखा, अफ्रीका गया वो, मतलब हर जगह उसने जो है अपनी अपनी जो एक डर था, डर के आगे जीत है, कहा जाता है डर के आगे जीत है, उस डर के आगे जीत को इसने, उस डर को यहाँ इंग्लिश चैनल में हराया और पूरी दुनिया को जीत लिया। ये यहाँ पर इसने ब्रिटेन की स्थिति थी। अब यहाँ से जब इसने भौगोलिक स्थिति ने, अब इसने क्या किया, इससे ये स्थिति हुई कि ये अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अब ये केवल मुख्य भूमि से नहीं, केवल यूरोप की मुख्य भूमि से ही नहीं, मुख्य भूमि से ही नहीं, कहाँ कहाँ गया ये, ये अमेरिका में भी गया, अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, अमेरिका में गया, उत्तरी नॉर्थ और एंड साउथ दोनों में, ठीक, नॉर्थ और साउथ दोनों में गया। फिर अफ्रीकी महाद्वीप में गया, अफ्रीका में गया, फिर इंडिया में आया, फिर और कहाँ गया, नॉर्थ ईस्ट में गया, नॉर्थ ईस्ट कह सकते हैं कि ईस्ट एशिया में गया, इंडोनेशिया वगैरह, ईस्ट एशिया में गया। मतलब इस तरह से इसकी गत्यात्मकता बहुत स्ट्रांग हो गई और यहाँ से इसने व्यापार वाणिज्य के द्वारा अपनी आवश्यकताएं पूरी कर, पूरी करनी प्रारंभ कर दी ब्रिटेन ने। अब देखिए इसी समय यहाँ पर घेराबंदी 18वीं शताब्दी के मध्य तक एक घेराबंदी कानून लागू हुआ। कौन सा कानून था? दूसरा घेराबंदी, यहाँ इसको छोड़ते हैं, बंदी कानून।
अभी हम बता रहे हैं क्यों इंग्लैंड में होने का क्या कारण था। ये औद्योगिक क्रांति पहले इंग्लैंड में हुई। घेराबंदी कानून लागू होने से ये हुआ कि भूमिपति जो थे, भूमिपति या भूमिपति जो थे, उन्होंने शासकों पर विजय पाई। उन्होंने शासकों पर, छोटे-छोटे जो शासक थे या जमींदार थे, शासकों पर विजय पाई। और जबकि शेष यूरोप या महाद्वीपीय यूरोप में स्थिति नहीं थी, वहाँ जमींदारी प्रथा अभी भी अपने चरम रूप में विद्यमान थी। अब यहाँ पर इन्होंने जब इस पर विजय पाई और घेरेबंदी कानून ने उन्हें बड़े-बड़े फार्म स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित किया, बड़े-बड़े फार्म। अब छोटे-छोटे खेत जो पहले मैनर्स वहाँ के जो ज़मींदार थे, उनके अधीन जो कृषक थे, वो उनके अधीन लगान देते थे या परेशान रहते थे, तो उनको उन्होंने कंपेंसेशन दिया और बड़े-बड़े फार्म स्थापित किए। और उसकी चूँकि यहाँ पर गत्यात्मकता हमने बताया कि बाहर आते जाते थे, तो इसलिए पूरे इंग्लैंड में गत्यात्मकता विद्यमान थी। इनने अपनी उपज और अपनी पूंजी का अनुमान तक हमें क्या करना है, और यहाँ पर बड़े-बड़े फार्म जब स्थापित होने लगे, छोटे-छोटे किसान बेरोजगार हो गए। क्या हो गए? छोटे-छोटे किसान, किसान बेरोजगार हो गए। अब इनके लिए दिक्कत ये थी कि जब बेरोजगार हो गए ये, तो ये अपने रोजगार के लिए कहाँ गए? शहरों में गए। शहर में बाढ़ आ गई। घेरेबंदी कानून के बाद जब यहाँ पर बड़े-बड़े पूंजीपति आए तो यहाँ पर शहर में बेरोजगारों की भी फौज आ गई। मजदूरी खोजने के लिए लोग प्रयासरत हो गए। और यहाँ पर जो घेरेबंदी कानून लागू हुआ, इससे इन्होंने जो भूमिपति पाए, पहले शासक थे तो उनको उपज से कोई मतलब नहीं आता था, अपने लगान से मतलब होता था, लेकिन इन्होंने उपज बढ़ाई, उपज बढ़ाई और क्या किया, प्लस पूंजी आई इनके पास, और इसी घेरेबंदी के कारण ये जो है छोटे-छोटे किसान बेरोजगार हुए, ये शहरों में गए। अब इतनी स्थितियां होने के बाद ये जो आविष्कार हुए थे, आविष्कारों ने अभी अपने बेस, बेसिक रूप में थे, सैद्धांतिक रूप में थे, मुख्य रूप में नहीं आए थे। यहाँ पर अभी उसकी संभावना नहीं थी, लेकिन यहाँ पूंजी और चूंकि उपनिवेशों से इसको जो है कुछ लाभ हो रहा था, विदेशी व्यापार से इसको लाभ हो रहा था, और देशों की स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी क्योंकि उपनिवेशों, उपनिवेश स्थापना के लिए उतने प्रयासरत नहीं थे जितना ब्रिटेन कर पाया, क्योंकि इसकी हमने बताया कि इसकी गत्यात्मकता मुख्य भूमि से अलग होने के कारण ये अन्य देशों में जा पाया, अपना व्यापार वाणिज्य कर पाया। तो इस वजह से इसकी गत्यात्मकता और पूंजी यहाँ इकट्ठा हो रही थी। और ये आयात करता था, हम जानते हैं भारत से क्या आयात करता था, भारत से सूती वस्त्र, मलमल बताया था कि एक बाद में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब शासन कर रही थी तो इसने यहाँ से सूती वस्त्र, चूँकि उसके यहाँ के औद्योगिक क्रांति के बाद वहाँ सूती वस्त्र का उत्पादन व्यापक होने लगा, लेकिन भारत की ये सूती वस्त्र अभी भी उत्कृष्ट था। तो इससे होता था कि मतलब वहाँ पर इसने भारतीय चीज़ों पर इतना प्रतिबंध लगाया कि यहाँ से लोग बंद करें लेना और हमारे उत्पादों को लें। तो उसने कई सौ पाउंड का जो है जुर्माना लगाया था कि भारतीय रुमाल रखने के लिए। तो सूती वस्त्र जो था उसे आयात करना पड़ता था भारत से। चूँकि ऊनी वस्त्र उद्योग वहाँ का पुराना था तो इसलिए वहाँ पर ज़्यादा संभावना नहीं थी ऊनी वस्त्र उद्योग में, क्योंकि ऊनी वस्त्र उद्योग धीरे धीरे पौरा प्राचीन रूप से परंपरागत रूप से डेवलप हुआ था, तो इसलिए वहाँ पर उनका दिमाग नहीं गया। लेकिन सूती वस्त्र चूँकि पूरा पूरा ये आयात करते थे, तो ऐसे में सूती वस्त्र के लिए उद्योग लगाने के लिए इनकी मंशा थी। और इन पूंजीपतियों ने जो पूंजी लोग इकट्ठा किए थे घेराबंदी कानून कारण यहाँ के जो ज़मींदार थे, उस पूंजी को इन्होंने वो सैद्धांतिक सैद्धांतिक आविष्कार जो हुए थे उनमें उन्होंने इन्वेस्ट किया और एक नई मशीनों के निर्माण में सफल हो गए, और विशेषकर सूती वस्त्र। और दूसरी एक जो थी कोयला और लोहा, क्या था? कोयला प्लस लोहा। इस समय लोहा गलाने के लिए, प्रगलन के लिए कोयले के अलावा कोई और विकल्प नहीं था। आज भी जो व्यापक रूप से कोई लोहे का प्रगलन होता है वो कोयले के अलावा कोयला ही करता है, कोयले से ही उसको ऊर्जा मिलती है। तो कोयला पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर मौजूद था, उसके पास लोहे की खानें थीं और इस्पात के बिना मशीन नहीं बनाई जा सकती है। मशीन बनाने के लिए क्या चाहिए? इस्पात चाहिए। इस्पात के बिना मशीन नहीं बनाई जा सकती थी। तो ये दोनों ब्रिटेन के पास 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 मौजूद थे। अब देखिए, कोयला इसके पास मौजूद था, लोहा मौजूद था, पूंजी यहाँ से आ गई। पूंजी आने से यहाँ बेरोजगार किसान जो थे और मजदूर थे खेतों के, वो कहाँ आ गए? शहर में। उद्योग कहाँ लगा? शहर में। शहर में जो सैद्धांतिक स्थिति में थी उन पर पैसा इन्वेस्ट किसने किया? इन पूंजीपतियों ने। अब ये पूरा मटेरियल तैयार होने से ये हुआ कि यहाँ पर उद्योगों की स्थापना हो गई, उद्योग यहाँ से चलने लगे और ये अट्ठारह अठारहवीं शताब्दी के अंत तक, अठारहवीं सदी के अंत तक क्या हुआ? उद्योग, उद्योगीकरण प्रारंभ हो गया, उद्योगीकरण प्रारंभ हो गया। स्पष्ट हो गया होगा आप लोगों को। अठारहवीं सदी के अंत तक उद्योगीकरण प्रारंभ हो गया। अब ये प्रश्न उठता है कि इंग्लैंड में क्यों हुआ और शेष यूरोप में क्यों नहीं हुआ?
ये भी प्रश्न हो सकता है कि इंग्लैंड में क्यों हुआ और शेष यूरोप में क्यों नहीं हुआ। तो शेष यूरोप हम जानते हैं कि अभी हमने बताया कि इसकी गत्यात्मकता जो थी ब्रिटेन की, चूँकि ये अलग थलग था तो इसकी गत्यात्मकता अधिक थी, ये विदेशों से संपर्क इसका अधिक था। दूसरे वहाँ अन्य अभी यूरोपीय कंट्रीज़ में वहाँ पर ज़मींदारी प्रथा होने के कारण अभी ऐसी स्थितियाँ नहीं थी जो पूंजी जो शासक थे भोग विलास में व्यस्त थे। हम ज़मींदारी व्यवस्था यहाँ मध्यकाल में जो शासक थे, मुगलकालीन शासक, सल्तनतकालीन शासक या राजपूतकालीन शासक, ये सब क्या थे, ये अपने भोग विलास में मस्त होकर के ये अन्य जो प्रगतिशील विचारधारा है उसको अडॉप्ट नहीं कर पा रहे थे। जबकि यहाँ पर जो स्थानीय शासक या पूंजीपति वर्ग के बाद जो भूमिपतियों ने सत्ता पाई या भूमिपतियों के पास जब भूमि आई तो उन्होंने इसका सदुपयोग करना प्रारंभ कर दिया, जबकि शेष यूरोप में ऐसा संभव नहीं था। अब एक चीज़ और होती है, जैसे ब्रिटेन जो उद्योग लगे, उद्योगों के लिए चलाने के लिए क्या चाहिए, कच्चा माल चाहिए। क्या चाहिए उद्योगों के लिए, उद्योग के लिए क्या चाहिए, कच्चा माल। और क्या चाहिए, माल की खपत यानी तैयार माल के लिए लिए बाजार, ये दोनों चाहिए। भाई तैयार माल उनका हो गया तो उसको बाजार चाहिए। तो एक, एक प्रश्न उठता है कि भाई कच्चा माल चाहिए और बाजार दोनों चाहिए। बाजार के लिए कह सकते हैं यूरोप, यूरोप इतना बड़ा बाजार, लेकिन इंडस्ट्री जब तैयार होने लगी यूरोप के पास उतनी परचेजिंग पावर उस समय नहीं थी कि वो पूरे औद्योगिक माल को खपत कर सके। ऐसे में एक ऐसे बाजार, इनके ब्रिटेन को बाजार की आवश्यकता थी और ये पहले से ही उपनिवेशीकरण, हम जानते हैं कि जो भारत में इसकी स्थिति 1600 में ही ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो गई थी, इसने पूरे भारत में क्या पूरे विश्व में अपना पंख फैला दिए थे। तो ऐसे में इसके लिए बाजार की कमी नहीं थी, बाजार इसके लिए उपनिवेश जो थे इसके बाजार बन गए। तैयार माल के लिए भारत में जानते हैं कि इसने खड्ड चर हथकरघा उद्योग का नष्ट कर दिया और उस नष्ट विभिन्न विद्वानों ने कहा है कि यहाँ के बुनकरों की हड्डियाँ पूरे उत्तर भारत के मैदानों में पूरे देश में फैली हुई हैं। तो कई बुनकरों ने यहाँ पर इतना उसने अमानुषिक अत्याचार हुए कि लोगों ने अपने अंगूठे कटवा दिए बुनकरों ने। तो उस अत्याचार के बदौलत ब्रिटेन ने अपने मार्केट को स्थापित किया, अपने देश में उसने रिस्ट्रिक्शंस लगाए, बाहरी माल पर उसने आयात शुल्क इतना ज़्यादा लगा दिया कि लोग मंगाए ही ना। और यहाँ पर उसने जो तैयार कर रहे थे माल उनको क्या किया, उनके उनको अंगूठा कटवाने मजबूर कर दिया कि वो अपने कर, चर, करघे को चला ही ना पाए। अब जब चला नहीं पाएंगे, करघे तैयार माल नहीं कर पाएंगे तो क्या करेंगे, मजबूरी है उनकी जो है वो अपना छोड़ करके खेती का पैसा अपनाए। तो खेती का पैसा अपनाने से उनको कई फायदे हुए, जैसे कपास, हमें सूती वस्त्र के लिए क्या चाहिए, कपास, सूती वस्त्र उद्योग के लिए कपास चाहिए। अब जब बुनकर भी और सामान्य किसान भी सब चाह करके खेती उगाने, खेती में पहुंच गए, क्योंकि इनका करघा तो तोड़ तोड़ दिया उसने।
ब्रिटेन ने। करघा तोड़ दिया तो मजबूरी है, पेट पालने के लिए खेती करना है, और खेती पर प्रेशर इंडिया में बढ़ा। अठारहवीं शताब्दी के बाद जो है खेती पर प्रेशर इसी कारण से बढ़ा क्योंकि उसने जो है डी इंडस्ट्रियलाइजेशन किया, अव औद्योगिकरण किया, उद्योगों का विनाश किया। यहाँ पर जो हथकरघा उद्योग था उसका विनाश किया इसने, और क्या किया, इससे कृषि पर बढ़ा और उसका जो फायदा हुआ ब्रिटेन को हुआ, किसके रूप में हुआ, कच्चे माल के रूप में। अब उसे सूती कपास के लिए कहीं और से जाने की जरूरत नहीं है, भारत में ही, भारत से कच्चे माल के वो प्राप्त कर लेता था और उपनिवेशों से अन्य कच्चे माल वो प्राप्त करता था, सारे कच्चे माल यहाँ से प्राप्त करता था। और तैयार माल के लिए उसने ट्रेनें यहाँ चलाई। क्या चलाई? ट्रेनें चलाई। ऐसे ही उसने विभिन्न जगहों पर की ट्रेनों के द्वारा या कनेक्टिविटी इसने बढ़ाई कि ताकि पूरे देश में एक एक कोने में ब्रिटेन का माल, उसके उद्योगों का माल पहुंच सके। तो अब ये चीज़ें ब्रिटेन के पास मौजूद थीं, जबकि और देशों के पास नहीं थी। और देशों के पास 1860 ईस्वी तक, 1860 ईस्वी तक ब्रिटेन की तुलना कोई भी देश नहीं कर सकता था। ब्रिटेन सर्वोच्च था औद्योगिकरण में, ब्रिटेन सर्वोच्च था। सर्वोच्च था किसमें? औद्योगिकरण में या उद्योगों के माल में, उद्योगों के माल में। लेकिन बाद में अमेरिका, फ्रांस और यूरोपियन कंट्री ये आगे आए। वो इसी, इसी के बाद उपनिवेशों को होड़ होड़ मची, उपनिवेश एक दूसरे से लेने की होड़ मची। इसी उपनिवेशों की होड़ में विश्व युद्ध हुआ, एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा हुई, एक विश्व युद्ध हुआ, दो विश्व युद्ध हुआ। और इन्हीं उद्योगों ने, इन्हीं उद्योगों के कारण जो शुरू हुआ था, इसी औद्योगिकरण के कारण 1945 में जो द्वितीय विश्व युद्ध होता है उसके बाद उस वही औद्योगिकरण इनको उपनिवेशों को पुनः स्वतंत्र होने का मौका भी देता है हालांकि, लेकिन इन इस दौरान पूरे विश्व का अमानुषिक शोषण इन यूरोपीय कंट्रीज़ ने किया, पूरे विश्व का मानसिक शोषण किया। जो स्वतंत्र हो गए, अमेरिका जैसे देश जो स्वतंत्र हो गए पहले, उन्होंने तो अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली, लेकिन अन्य देश जो भारत, अफ्रीका, बहुत सारे देश वो अपनी स्थिति सुदृढ़ नहीं कर पाए और अमानुषिक शोषण का झेलते रहे तब तक कि जब तक वो स्वतंत्र नहीं हुए। आज भी अफ्रीकी देश, कई देश हैं ऐसे कि जो अमानुषिक जीवन जी रहे हैं, जो शायद किसी मनुष्य के लिए, भारत पूरी मानवता के लिए शर्म करने वाली बात है कि हमारे विश्व में जब इतनी समृद्धि, हम मंगल और अन्य ग्रहों पर जा रहे हैं और वहाँ पर ऐसी अमानुषिक स्थिति है कि लोग इतना बुरा जीवन जीने के लिए मजबूर हैं। अब ये हो गया कि इंग्लैंड में क्यों हुआ ये, अभी आप लोग समझ गए होंगे कि इंग्लैंड में होने का क्या कारण था। अब इसके परिणाम क्या हुए? इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि जब ये हुआ, यहाँ पर हमने बताया था कि मजदूरों की स्थिति ये हो गई कि मजदूर जो थे शहरों में आकर के भर गए। ब्रिटेन में, ब्रिटेन में क्या हुआ, शहरों में आकर के भर गए। तो सबसे बड़ा जो सामाजिक परिवर्तन हुआ, अब वहाँ पर वो थे, सबसे बड़ा अगर हम सामाजिक परिवर्तन देखें, इसको मिटा देते हैं।
प्रभाव में अगर देखें तो सबसे बड़ा जो सामाजिक हुआ, क्यों चूँकि ब्रिटेन में जो विभिन्न शहर थे वहाँ पर मजदूरों की स्थिति थी और उद्योगों में मजदूरों को कम से कम पैसे में क्या करना था, अपना काम निकालना था, क्योंकि शुरुआती उद्योग थे और उनको अपनी लागत कम करनी थी और प्रॉफिट बढ़ाना था। तो ऐसे में मजदूरों का मानसिक मजदूर जो पहुँचे तो उस शहरों के उन्मुक्त वातावरण से, जो शहर गांव के उन्मुक्त वातावरण से शहरों की संकरी सीलन भरी कोठरियों में पहुंच गए। अब वहाँ पर छोटी छोटी जगहों पर सैकड़ों छोटी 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 कमरों, छोटे कमरों में, छोटे कमरों में क्या था, कई कई परिवार रहते थे, कई कई परिवार। यहाँ पर बच्चे काम करने के घंटे असहनीय थे, उसमें बच्चे भी शामिल होते थे, बच्चे भी शामिल होते थे और बच्चे के अलावा महिलाएं, पुरुष तो थे ही, इन लोगों को भी अमानुषिक अत्याचार का सामना करना पड़ता था, आसानी घंटे काम करते थे। और इस तरह से इन मजदूरों की स्थिति बहुत दयनीय थी। एक एक कमरों में कई कई परिवारों के रहने की वजह से जो एक नैतिकता होती है, वो नैतिकता टूटी और अवैध संतानों की बाढ़ आ गई। एक तरह से जो ब्रिटिश ब्रिटेन में पश्चिमीकरण में जो सभ्यता और खुलापन की स्थिति जो आज हम महसूस करते हैं, वो उस समय की जो मान्यताएं टूटी, उसी मान्यताओं के टूटने की वजह से लोगों के प्रति जो है एक दूसरे के प्रति जो लगाव, या इस तरह से कह सकते हैं कि जो एक नैतिकता का जो आज हम चर्चा करते हैं, वो चीज़ें समाप्त हो गई और वहाँ पर अवैध संतानों की बाढ़ आ गई। और ये परंपरा पूरे यूरोप में और अमेरिका में भी फैल गई, क्योंकि अमेरिका मूलतः जो वहाँ के रेड इंडियन है वो तो हैं, लेकिन अमेरिकी जो मूल अमेरिकी जो गोरे अमेरिकी हैं वो भी किसी न किसी रूप से ब्रिटेन से ही माइग्रेटेड हैं या ब्रिटेन में उनको बसाया गया था, जो विशेषकर किसी तरह से विरोधी या अन्य उग्र स्वभाव के लोग थे उनको अमेरिका में ही बसाया गया था। तो वो उस तरह की स्थितियों के कारण ये स्थितियाँ आई। दूसरी जो स्थिति आई, जो इसका जो प्रभाव हुआ, इस अमानुषिक शोषण के कारण विरोध की आवाज़ें भी उठी। किसकी? विरोध की आवाज़। और आधुनिक आईएलओ जैसे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन या विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठनों की स्थापना हुई। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठनों की स्थापना हुई। ब्रिटेन में भी, भारत में भी अठारह सौ इक्यानवे में, अठारह सौ इक्यासी में इस तरह से अलग-अलग जगहों, अलग-अलग समय पर काम के घंटे निर्धारित करने पड़े। उसकी आवाज़ यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं बल्कि उसकी आवाज़ ब्रिटेन से ही उठी थी और पूरे उसको ब्रिटेन को पूरे अपने सभी उपनिवेशों में उसको लागू करना पड़ा। इसके अलावा जो जो ये अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की स्थापना के अलावा अन्य जो इसके प्रभाव थे, उन प्रभावों में अगर देखा जाए तो जो ब्रिटेन या अन्य देश जो एकाधिकार की भावना उनकी थी, वाणिज्यिक एकाधिकार, वाणिज्यिक एकाधिकार, वाणिज्यिक एकाधिकार, ये भावना ब्रिटेन की जो थी, इसको तोड़ने के लिए lasaj fare जैसे नियम की भी स्थापना इसी समय हुई। lasaj fare यानी खुलेपन या खुलेपन की नीति, या जो बेसिक खुलापन होता है, इस पर जो वर्चस्व हो शासक का, उसको नियंत्रित करने का जो वर्चस्व हो शासक का, वर्चस्व रहता है शासक का, वो ना हो। इस वर्चस्व के वर्चस्व को, शासकीय वर्चस्व को तोड़ने की, तोड़ने का नियम है वाणिज्य पर, शासकीय वर्चस्व को तोड़ने का नियम, वर्चस्व को तोड़ने का नियम, यानी उन्मुक्त। आज हम उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में जो एक खुलेपन की स्थिति हम महसूस करते हैं, जो ग्लोबलाइजेशन हुआ, उस ग्लोबलाइजेशन की जो आवाज़ थी वो आवाज़ इसी समय lasaj fare के रूप में आई। सत्रह सौ साठ में, सत्रह सौ छिहत्तर में Adam smith ने wealthofnations नामक बुक लिखी, वेल्थ ऑफ ऑफ नेशन। इसमें वाणिज्यिक एकाधिकार की निंदा की गई और इसे जो है विनिमय दर या विनिमय को और सामान्य लेन देन को जो आपस में भी था और अन्य कंट्रीज़ के बीच में भी था, एक जो सामान्य नियम होता सामान्य रूप से इसको चलने देने की बात कही गई है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि वाणिज्यिक औद्योगिक क्रांति ने, औद्योगिक क्रांति ने एक ऐसी स्थिति पैदा की जो पूरे पहले तो इंग्लैंड में शुरू हुई और इंग्लैंड के बाद ये यूरोप में आई। यूरोप के बाद अठारह सौ साठ के बाद जो है आज भी जो देश अभी इसके अछूते हैं, यहाँ भी औद्योगिक क्रांति की प्रक्रिया लगातार चली रही है। जो पहले औद्योगिक राष्ट्र हुए थे वो आज विकसित देशों की श्रेणी में है। पूरा यूरोप है, अमेरिका है, रूस है, ये सब देश अभी भी विकसित श्रेणी में है और औद्योगिकरण की चरम अवस्था को प्राप्त करने के लिए लगातार प्रयास, प्रयास कर रहे हैं। अभी अफ्रीकी देश हैं, भारत जैसे विकासशील देश हैं, अफ्रीकी जैसे अविकसित देश हैं, यहाँ पर भी औद्योगिकरण की प्रक्रिया अब धीरे-धीरे आगे बढ़ रही है और लगातार निरंतर तब तक चलती रहेगी जब तक एक सेचुरेशन की स्थिति नहीं आ जाती है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो like, subscribe and share. Thank you for watching.